आपने कभी एक बिल्डिंग को बनते देखा है? इच से इच जोड़कर उसमें थोड़ा सा सिमेंट मिलाकर एक तूटे फूटे ढाचे को रंगाई पुताई करके बेचने के लिए तयार किया जाता है. ग्रहाप को पसंद आया तो कीमत उची लगती है परना मन मार के सस्ते मे पीछा चुड़ाना पड़ता है. हमारी बॉलिवूड फिल्म इंडस्ट्री का मामला भी कुछ ऐसा ही है. टेलेंट की नीव रखकर बंदा अपने महनत के दम पर खुद को बेचने निकल पड़ता है. रोल में फिट बैठा तो चहरा सीधे फिल्म के पोस्टर पे वरना मु आपके लिए लेकर एक स्पेशल विडियो जिसमें कुछ मास्टर माइंड लोगों के चहरों से नकाब उतारूंगी जिनको नए एक्टर्स की किसमत से खेलने का काफी शौक चड़ा हुआ है. इनको डॉन बोलना तो डॉन शप्त की बेज़ती होगी. लेकिन सबको एक साथ मिलाकर आप बॉलिवुड का माफिया गैंग बुला सकते हो जो बिना एक भी गोली चलाए किसी भी इंसान की जान ले सकता है. अरे भाई सपने तोड़ दीजिए उसके बाद इंसान जीकर करेगा ही क्या. सबसे पहले नाम आता है महेश बटका जिनको आप एक सपेरे की तर पार निकलाते हैं. इससे दो काम होते हैं. पहला हीरो हीरो नए हैं तो आप दिन बोलोगे तो दिन, रात बोलोगे तो रात उनको सब मंजूर है. दूसरा ये कि महेश साब नए टालेंट को मौका देने वाले मसीहा बनने का नाटक भी कर लेते हैं. जरड है यह असलियत मैं आपको बताती हूँ. दरसल भट साब अपनी फिल्मों को बेचने के लिए अकसर खुलम खुला स्क्रीन पर नई एक्टरस के शरीर की दुकान सजा देते हैं. जिस्म की विपाशा से लेकर जिस्टू की सनी लियोन. कहानी में कुछ खास बदलाग नहीं आया है, दोनों फिल प्ले करने को मजबूर करते हैं, मना किया तो चपल भी फेक कर मार देते हैं. तो कभी रिया चक्रवर्ती के लव गुरू बनकर बहार आते हैं और सुषान से ब्रेक अप करने की सलहा भी देते हैं. क्योंकि इनके भाई मुकेश भट भविशे देखने की ताकत रखते हैं, जो पहले से ही जानते थे कि सुषान अपनी जान की दुश्मन बनने वाले हैं. और हाँ, एक लास्ट फाइंट तो छूटी गया, इनकी बिट्या रानी पूजा भट के बारे में तो आप जानते ही हैं, भगवान न करे उनकी जैसी जहरीली एक्टिंग का टेलेंट किसी और कलाकार की किस्मत में आये, लेकिन मैडम किसकी बेटी हैं, ये बात साबित करने में कभी पीछे नहीं रहती, इनका लास्ट फीटी पढ़ लो, इनका मानना है कि कंगना रनाउट को फिल्म में लेकर इनके पिताजी ने बहुत बड़ा एहसान किया था, अच्छा तो मतलब क कंगना का टैलेंट बेकार है, उसकी वज़े से उनको फिल्म में थोड़ी मिलती हैं, ऐसा करते हैं, अगली बार भट साब आपको लेकर एक फिल्म मना कर दिखाएं, उसके बार देखते हैं, फिल्म को कम से कम 4-5 ओसकर तो मिली जाएंगे, है ना, दूसरा नाम है उस इनसा को चोट लगती है, तो उसके शरीर से लाल रंगा खून बहार निकलता है, लेकिन करण सहाब को अगर खरो चाएगी, तो इनके शरीर से नेपोटिजम की कैपसूल बहार निकलेंगे, कैपसूल का रंग तो लाल ही है, लेकिन ये रंग इनका नहीं, बलकि उन आउटसाइड का है, जिनकी फिल्म में चीन के या अपने शोनु मुनु को गिफ्ट कर देते हैं, आल्या भट जैसी दुनिया की सबसे बड़ी जनल नारेज एक्सपर्ट और इंसेप्शन जैसी फिल्म को दिलवाले से पीछे चोड़ने वाले सर वर्नार्डो डीकैप्टियो हर कोई करार रंकल की गोद में खेलकर बढ़ा हुआ है, इनकी सबसे बड़ी चतुराई वाली चाल मैं आपको बताती हूँ, अब तक आप समझी गए होंगे कि करन सहाब एक फैमिली मैन है, जो अपने दोस्त और उनके बच्चों के लिए फ्री मेल लाइफ इंशरेंस की पॉलिसी के बिचा कर करते हैं, फिर चाहे जानवी कपूर को धड़क में देख लीजे, जो मराथी फिल्म सहराट का हिंदी रीमेक है, या फिर अनन्या मैडम को, जो स्टूडेंट ऑफ दियर जैसी पॉपिलर फिल्म के सेकंड पार्ट में घर से निकलते ही, कुछ दूर चलते ही, ल लडाते लडाते कुछ असली टैलेंट वाले एक्टेस को नीचा दिखाने के लिए कभी उनके रंग पे तो कभी उनके इंग्लिश ना बोल पाने पे चुटकले तयार किये जाते हैं, जिसके बहाने परसनल खुननस भी निकाल दी जाती है, कंगना रनाउत वाला इंटर्व की चुसकी लेने का इंविटेशन मिला था, इसमें सारी बेशर्मी की हदे पार करते हुए, कंगना को प्लास्टिक सर्जरी और उनके एक्स बॉइफरेंट्स का नाम लेकर टीवी पे लाखो लोगों के सामने खुब बेज़त किया गया, तो बस कुछ सालों बाद कंगना न दर शराब, ड्रग्स, गुसा, मारपीर जैसी कोई बुरी आदत नहीं है, लेकिन एक अच्छी आदत है जो जरुरत से जादा बुरी हो गई है, उनका गौड़फादर बनने का सपना, जिसमें वो कुछ बेरोजगारों को रोजी रोटी कमाने का मौका देते हैं, फिर चाह बेस्ट फ्रेंड के बेटे को जेल से बहार निकाल कर लोगों के सामने हीरो बना कर प्रस्तुत कर देते हैं, गलत मत सोचे है, हमारे भाईजान बहुत भोले हैं, ये तो दुनिया ही बड़ी चालाक है जिसने भाई को फसा दिया, फिर चाहे विवेक ओब रोए हो या फिर अधिजीत सिंग, ये लोग तो बस भाई के नाम का सहारा लेकर फेमस होना चाते हैं, वरना भाई किसी का कभी बुरा सोची नहीं सकते हैं, अरे भाई की फिल्में देखी हैं, अगर रेस ट्री जैसी फिल्म को आसकर में भेजा जाता, तो मजाल है कि पैरसाइट को आसकर मि कर लेते हैं, देख रहे हो इतना टैलेंट एक इनसान के शरीर में, तुमको पता है भाई खुद को कैसे रोकते हैं, वरना सारे सिंगर, डांसर, आक्टर सब घर बैठ जाएंगे, देखो मजाक एक तरफ और अनभकती दूसरी तरफ, अपनी आँखे खोलिये और असली टैल हिम्मत करिए, वक्त बदलेगा और बॉलिवोड इंडस्ट्री में सफाई अभियान की शुरुवात भी होगी, बस मुझे और आपको साथ मिलकर अपने हाथों में चपल उठानी पड़ेंगी, क्योंकि आजकल पैरों की गंदगी से ज़ादा ज़रूरी आँखों की झाल